हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम स्कूल मैनेजमेंट के अगले टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, जिसका नाम है RTE Act 2009। इसका पूरा नाम क्या है? निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। तो देखिए, RTE 2009 से क्वेश्चन लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। टीचर बनने वाली जितनी भी परीक्षाएं हैं उन सब में RTE 2009 से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो भी स्टूडेंट टीचर की तैयारी कर रहे हैं वो RTE 2009 को जरूर पढ़कर जाएं, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए हम शुरू करते हैं। RTE 2009, इसका परिचय देखते हैं। देखिए, शिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए है और इस अनुच्छेद 21 ए में इस बात को कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। सन 2002 में 1 दिसंबर 2002 को एक अधिनियम लागू हुआ, छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 लागू हुआ, जिसके अंतर्गत आर्टिकल 21 ए जोड़ा गया और इसमें कहा गया कि 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। और इसी के तहत मौलिक कर्तव्यों में एक आर्टिकल जोड़ा गया इक्यावन क के अंतर्गत। अंतिम जो आर्टिकल था कि माता पिता का यह कर्तव्य है कि वह 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने के अवसर प्रदान करें, यानी कि उनको घर पर नहीं रखें, स्कूल में भेजें जिससे कि वो पढ़ाई कर सकें। आगे हम बात करें RTE Act का पूरा नाम क्या है। देखिए, RTE Act का पूरा नाम है निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। शिक्षा का अर्थ यहाँ पर है प्रारंभिक शिक्षा से। प्रारंभिक शिक्षा का अर्थ है 1 से लेके 8वीं तक की शिक्षा, और कौन सी आयु के बच्चे इसको प्राप्त कर सकते हैं? 6 से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चे इसको प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या केवल 6 से 14 वर्ष तक के बच्चे आयु के बच्चे इसको प्राप्त कर सकते हैं? ऐसा नहीं है। मान लीजिए कि किसी बच्चे की 8वीं क्लास रह रही है और वह 14 वर्ष का पूरा हो गया है और वो 8वीं क्लास जब करेगा तो 15 वर्ष का हो जाएगा, तो भी वह RTE 2009 के अंतर्गत निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का क्या है, वह अधिकार रखता है। तो ऐसा नहीं है 15 वर्ष तक भी शिक्षा को क्या है वो प्राप्त कर सकता है। यानी उद्देश्य यह है कि प्रारंभिक शिक्षा पूरी होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि केवल 14 वर्ष के बाद वो निःशुल्क शिक्षा प्राप्त नहीं कर सकता, वो कर सकता है। आगे हम बात करें RTE Act 2009 के संवैधानिक प्रावधान। देखिए, 20 जुलाई 2009 को राज्यसभा द्वारा मंजूरी मिली, 4 अगस्त 2009 को लोकसभा द्वारा मंजूरी मिली और 26 अगस्त 2009 को तात्कालिक राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल के द्वारा मंजूरी मिली, जो उसके बाद ये अधिनियम बना और 1 अप्रैल 2010 से संपूर्ण भारत में लागू किया गया, जम्मू कश्मीर को छोड़कर। और जम्मू कश्मीर में यह 2019 से क्या हो गया, लागू हो गया। जब से जम्मू कश्मीर में धारा 370 का जो दायरा था वो <clears throat> हटा है, उसके बाद ये जम्मू कश्मीर में क्या हो गया, लागू हो गया। ये सुप्रीम कोर्ट ने लागू किया था, 1 अप्रैल 2010 को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इसको संपूर्ण भारत में लागू किया गया था, जम्मू कश्मीर को छोड़कर। चलिए <clears throat> आगे, 4 जुलाई 2013 को RTE गान को अपनाया गया और RTE गान है टन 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 सुनो घंटी बजी स्कूल की, चलो स्कूल तुमको पुकारो। गाना किसने लिखा है? जावेद अख्तर ने लिखा है और इसे किसने गाया है? सोनू निगम ने गाया है। 4 जुलाई 2013 तेरह को यह आरटीई गाने को अपनाया गया। देखिए आरटीई को लागू करने वाला भारत विश्व का 135वां देश है जिसने शिक्षा को बच्चों के लिए मौलिक अधिकार के रूप में क्या किया है, घोषित किया है। इसका मतलब यह है कि हम काफी पीछे रह गए, हमें पहले आगे आना चाहिए था लेकिन हम नहीं आए, कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन बाद में हमने शामिल किया और शिक्षा को मौलिक अधिकार के अंतर्गत अंततः हमने इसको क्या कर लिया, शामिल कर ही लिया। चलिए आगे हम बात करें RTE 2009 की संरचनात्मक ढांचा क्या है। देखिए इसमें कुल सात अध्याय हैं, अड़तीस धाराएं हैं और एक अनुसूची है। दोबारा सुनिए, सात अध्याय हैं, अड़तीस धाराएं हैं और एक अनुसूची है। अगर हम अध्याय के बारे में बात करें, देखिए RTE 2009 की एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है। चैप्टर एक अध्याय एक में क्या है, प्रस्तावना है, इसमें दो धाराएं हैं, धारा एक व दो, यह सबसे छोटा अध्याय है। चैप्टर दो निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के प्रावधान है, इसमें धारा तीन से पांच है। कितनी धाराएं हैं, तीन से पांच। अगर हम बात करें चैप्टर तीन के अंतर्गत तो समुचित सरकार, स्थानीय सरकार और माता पिता के कर्तव्य के बारे में बात की गई है और इसमें है धारा छह से ग्यारह। चैप्टर तीन में क्या है, समुचित सरकार, स्थानीय सरकार एवं माता पिता के कर्तव्य और धारा कितनी है, छह से ग्यारह। और चैप्टर चार में है विद्यालय एवं अध्यापकों के कर्तव्य और बारह से लेकर अट्ठाईस तक इसमें धाराएं हैं और यह सबसे बड़ा क्या है, अध्याय है। चैप्टर चार सबसे बड़ा अध्याय है। चैप्टर पांच में प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम और उसको पूरा करने से संबंधित प्रावधान है, इसमें दो धाराएं हैं, उनतीस और तीस। और चैप्टर तीन में क्या है, समुचित सरकार और स्थानीय सरकार और माता पिता के कर्तव्य। चैप्टर चार में है विद्यालय एवं अध्यापकों के कर्तव्य, धारा बारह से अट्ठाईस तक है। सबसे बड़ा जो अध्याय है वो चैप्टर चार है। और चैप्टर पांच में है प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम, उसको पूरा करने से संबंधित प्रावधान है, धारा उनतीस से तीस है। और चैप्टर छह में है बालकों के अधिकारों का संरक्षण, धारा इकतीस से लेकर चौंतीस है। और चैप्टर सात में है प्रकीर्ण या सारांश, धारा दो धाराएं हैं, इसमें पैंतीस से लेकर और अड़तीस तक की धाराएं हैं चैप्टर सात में। तो एक बार हम देख लेते हैं कि सभी चैप्टरों में नाम क्या है और कौन कौन सा बड़ा है, कौन सा छोटा है। पहला चैप्टर सबसे छोटा है, प्रस्तावना है, धारा एक और दो है इसमें। दूसरा चैप्टर निःशुल्क और एवं अनिवार्य शिक्षा के प्रावधान है, तीन से पांच धाराएं हैं इसमें। और चैप्टर तीन है, तीसरा चैप्टर अध्याय जो है वह है समुचित सरकार, स्थानीय सरकार एवं माता पिता के कर्तव्यों के बारे में बात करता है। और चैप्टर चार विद्यालय एवं अध्यापकों के कर्तव्य, इसमें धारा बारह से अट्ठाईस तक है। चैप्टर तीन में छह से ग्यारह है। तो जो चैप्टर चार है वो सबसे बड़ा चैप्टर है। चैप्टर पांच प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम तथा उसको पूरा करने से संबंधित प्रावधान है, इसमें दो धाराएं हैं, उनतीस व तीस। चैप्टर छह है बालकों के अधिकारों का संरक्षण, धारा इकतीस से चौंतीस। और चैप्टर सात में है प्रकीर्ण या सारांश, धारा पैंतीस से अड़तीस धाराएं इसमें पाई जाती हैं। तो इस तरह से तो RTE 2009 के अंतर्गत कितने चैप्टर हैं? सात चैप्टर हैं। अब हम बात करते हैं पहले अध्याय के बारे में। पहले अध्याय किसके बारे में बात करता है? प्रस्तावना के बारे में बात करता है। इसमें दो धाराएँ हैं, धारा एक व दो। दोनों धाराओं को देखते हैं। देखिए धारा एक क्या कहती है? धारा एक कहती है कि RTE Act 2009 एक अप्रैल 2010 से जम्मू कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण भारत में लागू किया गया है तथा यह अधिनियम 6 से 14 वर्ष की आयु के बालकों को प्रारंभिक शिक्षा कक्षा एक से लेकर आठवीं तक निःशुल्क और अनिवार्य रूप से प्रदान करता है। यानी कि उनको एक से लेकर आठवीं तक छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को फ्री शिक्षा दी जाएगी। तो ये किसमें कहा गया है? धारा एक में कहा गया है। आगे हम बात करें धारा दो में क्या कहा गया है। देखिए धारा दो में परिभाषाओं के बारे में बात की गई है। दो के पहली जो पहला पॉइंट है वह बालक की परिभाषा बताता है। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि RTE 2009 के अंतर्गत बालक प्लस बालिकाओं को एक ही शब्द से डिनोट किया गया है, जो है बालक। तो यहाँ बालिकाओं का, बालिका शब्द का कोई इस्तेमाल नहीं हुआ है, बालक शब्द से बालक और बालिकाओं को बताया गया है। दूसरे पॉइंट में प्रारंभिक शिक्षा की परिभाषा दी गई है। तीसरे पॉइंट में अनुवीक्षण प्रक्रिया दी गई है। चौथे पॉइंट में समुचित सरकार की परिभाषा दी गई है। देखिए समुचित सरकार का अर्थ ये होता है कि वह सरकार जिस सरकार के अधीनस्थ वह शिक्षण संस्थान कार्य कर रहा है। अगर राज्य सरकार का स्कूल है तो समुचित सरकार हो जाएगी राज्य सरकार, और यदि केंद्र सरकार का स्कूल है तो समुचित सरकार हो जाएगी केंद्र सरकार। आगे हम बात करें स्थानीय निकाय की, तो इस पाँचवें पॉइंट में स्थानीय निकायों की परिभाषा के बारे में बात की गई है। छठवें में वंचित वर्ग के बारे में बात की गई है। सातवें पॉइंट में दुर्बल वर्ग के बारे में बात की गई है और आठवें पॉइंट में स्कूल के बारे में बात की गई है, स्कूल की परिभाषा के बारे में बात की गई है। तो देखिए वंचित वर्ग का मतलब ये होता है कि वे वे स्टूडेंट या वे बच्चे जिनको किसी भी कारण से उनकी पढ़ाई नहीं हो पाई है, चाहे वो कोई मजबूरी रही हो, चाहे वो कोई आर्थिक कारण रहा हो, तो ऐसे बच्चों को कहा गया है वंचित वर्ग। और ऐसे बच्चे जिनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, पारिवारिक आर्थिक स्थिति सही नहीं है, उनको कहा गया दुर, दुर्बल वर्ग। और विद्यालय से संबंधित परिभाषा में यह कहा गया है कि बच्चा जिस स्थान पर पढ़ता है, सरकार द्वारा जिसको मान्यता दी गई है, तो उस स्थान को कहा जाता है विद्यालय या स्कूल। तो चलिए अब हम इनको डिटेल में समझ लेते हैं। देखिए धारा दो के पहले पॉइंट में बालक की बात की गई है, तो इस अधिनियम में बालक से तात्पर्य छह से चौदह वर्ष तक के सभी बालक बालिकाओं को सम्मिलित किया गया है। नोट करना, बालिकाओं को भी बालक शब्द से क्या किया गया है, इसमें डिनोट किया गया है। दूसरा है प्रारंभिक शिक्षा के बारे में बताता है, तो प्रारंभिक शिक्षा का अर्थ होता है कक्षा एक से लेकर आठवीं तक की शिक्षा। अब देखिए कुछ विभेद कर लेते हैं शिक्षा में कौन कौन से विभेद हैं। जैसे प्रारंभिक शिक्षा का मतलब हुआ कक्षा एक से लेकर आठवीं तक की शिक्षा, और इसे कौन प्राप्त कर सकता है, छह से चौदह वर्ष तक के बच्चे प्राप्त कर सकते हैं। और इसके अंतर्गत दो शिक्षाएं आ जाती हैं, जैसे प्राथमिक शिक्षा को तो कहेंगे एक से लेकर पांचवीं तक की शिक्षा, और उच्च प्राथमिक शिक्षा होती है आठवीं तक की जो शिक्षा होती है उसे हम उच्च प्राथमिक शिक्षा कहते हैं।
आगे हम बात करें माध्यमिक शिक्षा, तो माध्यमिक शिक्षा होती है नौ से लेकर बारहवीं तक की शिक्षा। इसे कौन प्राप्त करेगा? इसे प्राप्त करेगा चौदह से लेकर अठारह वर्ष तक का आयु का जो बच्चा है वो प्राप्त करेगा। और माध्यमिक शिक्षा जो माध्यमिक शिक्षा में दसवीं की परीक्षा दी जाती है, बोर्ड परीक्षा, और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा दी जाती है। उच्च शिक्षा का अर्थ होता है कक्षा बारह के बाद और अठारह वर्ष के बाद जो भी शिक्षा होती है जिसमें यूनिवर्सिटीज में स्टूडेंट पढ़ते हैं, छात्र पढ़ते हैं, तो उसे हम उच्च शिक्षा कहते हैं। RTE Act 2009 की धारा दो, दो में तीसरे पॉइंट में अनुवीक्षण प्रक्रिया का अर्थ है प्रवेश प्रक्रिया। इसका अर्थ क्या होता है? प्रवेश प्रक्रिया होता है। और चौथे पॉइंट में समुच्चय सरकार, समुच्चय सरकार मतलब केंद्र प्लस राज्य सरकार। स्वतंत्रता के समय शिक्षा राज्य सूची का विषय थी, लेकिन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में डॉक्टर राजा राधाकृष्णन आयोग का गठन हुआ और इसकी सिफारिश पर शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से आयोग की सिफारिश पर शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया था? तो डॉक्टर राधाकृष्णन आयोग की सिफारिश पर शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया 1948 से 49 में। और ये कब शामिल किया? <clears throat> देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में शिक्षा को समवर्ती सूची में क्या कर दिया गया, शामिल कर दिया गया। समवर्ती सूची का अर्थ ये होता है कि शिक्षा के ऊपर नियम और कायदे कानून बनाने का अधिकार केंद्र और राज्य सरकार दोनों को है, लेकिन यदि कोई मतभेद दोनों में उत्पन्न हो जाता है तो अंतिम निर्णय किसका मान्य होता है? केंद्र सरकार का मान्य होता है। अब देखिए स्थानीय निकाय से क्या मतलब होता है? स्थानीय निकाय इससे आशय नगर निगम, नगर पालिका, जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायतों से है। तो पाँचवें पॉइंट में स्थानीय निकाय के बारे में बात की गई है। तो स्थानीय निकाय का अर्थ है नगर निगम और नगर पालिका, जिला परिषद और पंचायत समिति और ग्राम पंचायत को स्थानीय निकाय कहा गया है RTE Act 2009 में धारा दो के पॉइंट नंबर पाँच में। आगे हम बात करें तो पॉइंट नंबर छह में वंचित वर्ग के बारे में बात की गई है। वंचित वर्ग का अर्थ क्या है? देखिए ये क्वेश्चन जो है वो परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, आप याद रखें। वह बालक बालिकाएँ जो क्षेत्र, भाषा, धर्म, जाति के कारण वंचित रह गए हों, उन्हें वंचित वर्ग कहा जाता है। तो ऐसे बालक बालिकाएँ जो क्षेत्र, भाषा, धर्म, जाति के कारण शिक्षा से वंचित रह गए हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? वंचित वर्ग कहा जाता है। दुर्बल वर्ग किसे कहा गया है? देखिए दुर्बल वर्ग पॉइंट नंबर सात में बताया गया है। और दुर्बल वर्ग इस अधिनियम के अनुसार दुर्बल वर्ग से तात्पर्य है कि आर्थिक रूप से कमजोर उन बालक बालिकाओं से है जिनके माता पिता की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है। सीधी सी बात है, जिनके पास पैसा नहीं है, पैसे न होने के कारण नहीं पढ़ पाए, तो उन्हें दुर्बल वर्ग के रूप में शामिल किया गया है। और RTE Act की पॉइंट नंबर आठ, धारा दो के पॉइंट नंबर आठ में विद्यालय के बारे में बात की गई है। तो RTE Act 2009 के अनुसार विद्यालयों को चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। और वो चार भाग कौन कौन से हैं?
पहला भाग है सरकारी स्कूल, दूसरा निजी स्कूल, तीसरा अनुमोदित स्कूल, चौथा विशिष्ट श्रेणी के स्कूल। अब इन विशिष्ट अब देखिए अनुमोदित स्कूल को ट्रस्ट चलाते हैं और विशिष्ट श्रेणी के स्कूल जो हैं इनमें कौन कौन से आते हैं? इनमें सैनिक स्कूल और राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय, पब्लिक स्कूल, मॉडल स्कूल, ये सब विशिष्ट स्कूल के अंतर्गत आते हैं। धार्मिक संस्थानों को RTE Act 2009 में सम्मिलित नहीं किया गया, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। धार्मिक संस्थानों को इससे अलग रखा गया है, तो RTE Act 2009 के अंतर्गत धार्मिक संस्थानों को शामिल नहीं किया गया है। अध्याय एक के बाद अब हम पढ़ते हैं अध्याय दो। अध्याय दो क्या है? निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के प्रावधान। इसमें धाराएं हैं तीन, तीन, चार और पांच। इसमें तीन धाराएं हैं, तीन, चार और पांच। धारा तीन क्या कहती है? देखिए इस धारा के अनुसार छह से चौदह वर्ष के प्रत्येक बच्चे को अनिवार्य एवं प्रारंभिक शिक्षा पूरी तरह से निःशुल्क प्रदान की जाएगी। तो धारा तीन एजुकेशन फ्री, यानी धारा थ्री एजुकेशन फ्री, तो छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को एजुकेशन फ्री दी जाएगी। धारा चार क्या कहती है? धारा चार कहती है आयु के अनुसार प्रवेश। देखिए आयु के अनुसार प्रवेश मतलब इस धारा के अनुसार ड्रॉप आउट विद्यार्थियों को उसकी आयु के अनुसार कक्षा में पुनः प्रवेश दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे की आयु है छह वर्ष, तो वह कक्षा एक में, सात है तो दो में, आठ है तो तीन में, नौ है तो चार में, दस वर्ष का यदि बच्चा है तो पांचवी क्लास में, और ग्यारह वर्ष का बच्चा है तो छठवीं क्लास में, बारह का है तो सातवीं क्लास में, तेरह का है तो आठवीं क्लास में, और चौदह वर्ष का यदि कोई बच्चा है तो भी उसको आठवीं क्लास में प्रवेश दिया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है। आयु के आधार पर कक्षा में प्रवेश देने पर बीच में बाधित पढ़ाई को पूरा करने के लिए छह माह का ब्रिज कोर्स कराया जाएगा। यानी कि स्कूल की ये जिम्मेदारी है कि बच्चे को छह माह का ब्रिज कोर्स कराए, जिससे कि बीच में जो पढ़ाई छूट गई है उस पढ़ाई के वो क्या है बराबर आ सके। धारा पाँच क्या कहती है? धारा पाँच टीसी के बारे में बात करती है, ट्रांसफर ट्रांसफर सर्टिफिकेट के बारे में बात करती है। धारा पाँच कहती है कि इस धारा के प्रावधानों के अनुसार विद्यार्थी यदि अन्य स्कूल में प्रवेश लेना चाहता है तो विद्यार्थी से बिना कोई प्रश्न पूछे स्थानांतरण प्रमाण पत्र प्रदान किया जाएगा। यानी कि कोई भी आपकी टीसी को रोक नहीं सकता। टीसी देने पर टीसी नहीं देने पर अनुशासनात्मक कार्रवाई होगी। यानी ऐसा कोई विद्यालय नहीं होगा जो आपको टीसी नहीं देगा। आपको उस विद्यालय को या उस प्रधानाचार्य को आपको टीसी देनी ही होगी। यदि आप अन्यत्र पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको टीसी जरूर प्राप्त होगी। तो धारा तीन में क्या है? एजुकेशन फ्री, और धारा चार में क्या है? उम्र के अनुसार प्रवेश, और धारा पांच में क्या है? टीसी के बारे में बात की गई है। और अध्याय दो कहता है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के प्रावधान क्या क्या हैं, इन सभी के बारे में वो बात करता है। अब देखिए अध्याय दो को पढ़ने के बाद अब हम पढ़ते हैं अध्याय तीन। अध्याय तीन समुचित सरकार, स्थानीय सरकार एवं माता पिता के कर्तव्यों के बारे में बात करता है और इसमें धाराएं हैं छह से ग्यारह। धाराएं कितनी है? छह से ग्यारह। तो वो सारी धाराएं भी याद रखनी है और कौन सी धारा में क्या है ये सारी बात याद रखनी है, चाहे वो शॉर्ट रूप से आप याद रख लो तो पर लेकिन याद तो रखनी ही है। आगे हम बात करें समुचित सरकार, स्थानीय सरकार एवं माता पिता के कर्तव्य।
चलिए बात करते हैं। धारा छह क्या कहती है? विद्यालय की व्यवस्था, ज़िम्मेदारी क्या है? समुच्चय सरकार की, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और स्थानीय सरकार की, यानी विद्यालय बनाने की व्यवस्था, यानी स्कूल खोलने की व्यवस्था, बच्चों को अपने आसपास की एरिया में विद्यालय मिले, यह सारी व्यवस्था किसकी है? सरकार की है। चाहे वो सरकार केंद्र सरकार हो, चाहे वो सरकार राज्य सरकार हो, और चाहे वो सरकार आपकी स्थानीय सरकार हो। इस धारा के प्रावधान के अनुसार कक्षा एक से पांचवीं तक के विद्यालयों की दूरी एक किलोमीटर, छह से आठवीं तक के विद्यालयों की दूरी तीन किलोमीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो इतनी दूरी के अंतर्गत विद्यालयों को खोला जाएगा। प्रारंभ प्राथमिक शिक्षा के लिए एक किलोमीटर और उच्च प्राथमिक शिक्षा के लिए तीन किलोमीटर। लेकिन राजस्थान में छह से आठवीं तक के विद्यालयों की दूरी को दो किलोमीटर रखा गया है। कितना रखा गया है? दो किलोमीटर रखा गया है। तो इसको आप याद रखें, ये परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो धारा तीन में क्या था? एजुकेशन फ्री। धारा चार में उम्र के अनुसार प्रवेश, पाँच में टीसी देने पर मना नहीं की जाएगी, और छह में यानी सिक्स, धारा सिक्स विद्यालय करो फिक्स। इस तरह से आप याद रख सकते हो, धारा सिक्स विद्यालय करो फिक्स। तो विद्यालय की व्यवस्था करेगी समुच्चय सरकार। अब हम बात करते हैं वित्तीय अनुपात क्या होगा। इस धारा के प्रावधान के अनुसार केंद्र व राज्यों का वित्तीय अनुपात क्या है? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में 2007 से 12 तक पचपन अनुपात पैंतालीस था, यानी पचपन प्रतिशत जो पैसा है वह केंद्र सरकार देगी और पैंतालीस प्रतिशत पैसा राज्य सरकार देगी। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के तहत इस अनुपात को कर दिया गया पैंसठ अनुपात पैंतीस, यानी पैंसठ प्रतिशत पैसा जो है वो केंद्र सरकार और पैंतीस प्रतिशत जो पैसा है वह कौन करेगी? राज्य सरकार। अब देखिए अनिल बोरदई कमेटी और समसा के तहत, यानी अनिल बोरदई कमेटी के अनुसार अड़सठ अनुपात बत्तीस होना चाहिए और समसा के तहत है साठ अनुपात चालीस, यानी साठ प्रतिशत पैसा केंद्र सरकार देती है और चालीस प्रतिशत पैसा जो है वो राज्य सरकार देती है। इसके साथ साथ पूर्वोत्तर राज्यों के साथ साथ हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड जो पहाड़ी राज्य हैं उनमें केंद्र व राज्य का वित्तीय अनुपात जो है वो नब्बे अनुपात दस है, यानी कि नाइन्टी परसेंट जो पैसा है वो केंद्र सरकार देती है और दस प्रतिशत पैसा जो है वो राज्य सरकार देती है। तो धारा सात है, वित्त में सात, ऐसे याद रखो, वित्त में सात, तो धारा सात यानी वित्त पैसे की बात करता है। आगे हम बात करें समुच्चय सरकार के कर्तव्य क्या क्या हैं। समुच्चय सरकार के कर्तव्य कि बालकों की शिक्षा की उपलब्धता की व्यवस्था करेगी, भवनों की व्यवस्था करेगी, प्रशिक्षित शिक्षकों की व्यवस्था करेगी, इसीलिए टीचर भर्तियाँ कराई जाती हैं और टीचरों को अपॉइंट किया जाता है। आगे हम बात करें धारा एट, एट में क्या है, मतलब ये कर्तव्य है कि वो शिक्षा की व्यवस्था करे और भवनों की व्यवस्था करे, प्रशिक्षित शिक्षकों की व्यवस्था करे। धारा नौ स्थानीय निकायों के कर्तव्य, देखिए आठ में समुच्चय सरकार के कर्तव्य और धारा नौ में स्थानीय निकायों निकायों के कर्तव्य, विद्यालयों की व्यवस्था करना, विद्यालय को पर्यवेक्षण एवं निरीक्षण करना, ये स्थानीय निकायों की क्या है, कर्तव्य है। ये किसमें है, धारा नौ में।
और धारा दस में है माता पिता के कर्तव्य। देखिए माता पिता एवं अभिभावकों के कर्तव्य होगा कि वह अपने बच्चों को फ्री एजुकेशन के लिए स्कूल ज़रूर भेजें, उनको शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराएँ। तो देखिए धारा आठ में समुच्च सरकार के कर्तव्य, धारा नौ में नीचे की तरफ़ आएँगे तो प्रशासन में स्थानीय सरकार के कर्तव्य और धारा दस में दस में है माता पिता के कर्तव्य। और धारा देखिए ग्यारह में है एक एक आंगनबाड़ी, ऐसे याद रखें एक एक आंगनबाड़ी, तो एक एक से बन जाएगा धारा ग्यारह और आंगनबाड़ी की व्यवस्था के बारे में बात की गई है। इस धारा के प्रावधानों के अनुसार आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से तीन से छह वर्ष तक के बालकों को पूर्व प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी। तीन से छह वर्ष तक के बच्चों को पूर्व प्रा, प्रा, प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी। किसमें? आंगनबाड़ी में। तीन से छह के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा और छह से चौदह वर्ष तक के लिए प्रारंभिक शिक्षा, चौदह से अठारह वर्ष के बच्चों के लिए माध्यमिक शिक्षा, इन तीनों को जोड़कर समसा के तहत अधीनस्थ किया गया है। और समसा के तहत जो शिक्षा है वो तीन से अठारह वर्ष तक की शिक्षा को शामिल किया गया है, जिसमें पूर्व प्राथमिक शिक्षा से लेकर बारहवीं तक की शिक्षा का क्या किया गया है, प्रावधान किया गया है। तो इस तरह से हमने पढ़ा कि धारा तीन में क्या है, एजुकेशन को फ्री किया गया है। धारा चार में उम्र के अनुसार प्रवेश है। धारा पाँच के अंतर्गत टीसी देने से मना नहीं किया जा सकता। धारा छः में स्कूल को फिक्स किया गया है कि स्कूल इतनी दूरी पे होनी चाहिए। धारा सात में वित्त का साथ देने की बात की गई है। धारा आठ में समुचित सरकार के कर्तव्य, धारा नौ में स्थानीय निकाय के कर्तव्य और धारा दस में माता पिता के कर्तव्य और धारा ग्यारह जो है वो आंगनबाड़ी के बारे में बात करती है। तो आंगनबाड़ी के बारे में मैंने बताया था एक एक आंगनबाड़ी ऐसे याद रखें तो एक एक से बन जाएगा ग्यारह, तो आपको वो याद हो जाएगा। तो तीन चैप्टर याद करने के बाद अब हम अगले चैप्टर के बारे में बात करते हैं। धारा अध्याय चार, इसके अंतर्गत विद्यालय एवं अध्यापकों के कर्तव्य के बारे में बात की गई है। यह सबसे बड़ा चैप्टर है और इसमें धाराएँ हैं बारह से लेकर अट्ठाईस तक इसमें धाराएँ हैं। अब एक एक करके धारा के बारे में बात करेंगे। देखिए धारा बारह कहती है बीपीएल परिवारों के लिए आरक्षित सीटें। धारा बारह की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में सबसे ज्यादा पूछी जाती है ये, इसको याद रखें। इस धारा के प्रावधान के अनुसार प्रत्येक निजी विद्यालयों के प्रथम कक्षा की कुल सीटों में, ध्यान देना पहली कक्षा की सीटों में, कौन सी कक्षा में? पहली कक्षा में पच्चीस प्रतिशत उन सभी बालकों के लिए आरक्षित रखी जाएगी जिनके माता पिता की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से क्या है, कम है। तो पच्चीस प्रतिशत सीटों पे कौन से माता पिता के बच्चे जाएँगे? जिनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है। यदि कोई बालक बालिकाएँ धारा बारह के प्रावधान से वंचित रह जाते हैं तो आगामी कक्षा में उसका लाभ नहीं दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट है, पच्चीस प्रतिशत जो सीटें हैं वो केवल पहली क्लास के लिए हैं, सेकंड क्लास के लिए, अन्य क्लासों के लिए आरक्षित नहीं है। तो पच्चीस प्रतिशत जो आरक्षण का प्रावधान है वो किस धारा के अंतर्गत है? धारा बारह के अंतर्गत है। देखिए धारा तेरह, तो तेरह से फीस नहीं लेंगे, ऐसे याद रखना, तेरह मतलब तेरह से फीस नहीं लेंगे तो धारा तेरह में फीस नहीं ली जाएगी। इस धारा के प्रावधानों के अनुसार किसी भी विद्यार्थी से किसी भी प्रकार का प्रवेश शुल्क नहीं लिया जाएगा, ना ही माता पिता का साक्षात्कार लिया जाएगा। उल्लंघन करने पर जुर्माना देय होगा और यदि फीस लेंगे तो दस गुना क्या होगा, वो जुर्माना लिया जाएगा। तो इस तरह से तेरह से फीस नहीं लेंगे तो धारा तेरह में क्या है, फीस न लेने का प्रावधान है। धारा चौदह, आप फीस नहीं लेंगे तो दस्तावेज भी नहीं मांगेंगे। इस धारा के प्रावधान के अनुसार प्रवेश के समय बालकों से जन्म प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र आदि के अभाव में प्रवेश से वंचित नहीं रखा जाएगा। मान लीजिए कोई बच्चा ऐसा है जिसके पास ना तो जन्म प्रमाण पत्र, ना आयु प्रमाण पत्र, ना आ, उसके पास जाति प्रमाण पत्र है, तो उस आधार पर हम उस बच्चे को शिक्षा के अधिकार से वंचित नहीं कर सकते। तो ये धारा चौदह कहती है कि उससे दस्तावेज नहीं मांगेंगे। तो धारा बारह में क्या है, पच्चीस प्रतिशत सीटों पर आरक्षण, धारा तेरह में फीस नहीं लेंगे और धारा चौदह में दस्तावेज की मांग नहीं करेंगे। धारा पंद्रह प्रवेश की तिथि के बारे में बात करती है। इस धारा के अनुसार विद्यालय के प्रवेश की अंतिम तिथि तीस सितंबर होगी, लेकिन बालक जब चाहे तब विद्यालय में प्राथमिक शिक्षा लेने हेतु या प्रारंभिक शिक्षा को पूरी करने के लिए प्रवेश ले सकता है। वैसे अंतिम तिथि क्या है, तीस सितंबर रखी गई है प्रवेश की, पर यदि किसी भी कारण से वो तीस सितंबर तक प्रवेश नहीं ले सकता है तो वह अपनी शिक्षा को पूरा करने के लिए वर्ष में कभी भी प्रवेश ले सकता है। आगे हम बात करते हैं धारा सोलह, प्रारंभिक शिक्षा से वंचित नहीं किया जाएगा, यानी कि सोलह बच्चे से कहेंगे तो सोलह तुझे फेल नहीं करेंगे ऐसे। तो इस धारा के प्रावधान के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करते समय बालक को रोका या अथवा फेल नहीं किया जा सकता और ना ही विद्यालय से बाहर निकाला जाएगा, तो उससे बाहर नहीं निकालेंगे और फेल नहीं करेंगे। लेकिन राज्य सरकार ने कुछ राज्यों की राज्य सरकार ने समय समय पर इसमें कुछ बदलाव किए हैं। जैसे जनवरी 2019 में धारा 16 में संशोधन करते समय केंद्र सरकार द्वारा यह अधिसूचना जारी की गई कि यदि राज्य सरकार चाहे तो बालकों को प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करते समय रोक सकती है, फेल कर सकती है, वह बोर्ड परीक्षा लागू कर सकती है। तो ये केंद्र सरकार ने इसमें प्रावधान किया है और ये कब किया है, जनवरी 2019 में इस धारा में प्रावधान किया गया है। तो सोलह मतलब तुझे फेल नहीं करेंगे, इस तरह से याद रखेंगे। और धारा पंद्रह क्या कहती है, प्रवेश कभी भी ले सकता है, प्रवेश क्या है, कभी भी ले सकता है छात्र, उसे प्रवेश लेने से रोका नहीं जाएगा। धारा सत्रह, बच्चों से कहो मस्त रहे, मतलब तेरी पिटाई नहीं करेंगे, यानी बालकों को प्रताड़ित नहीं किया जाएगा। इस धारा के प्रावधान के अनुसार बालकों को किसी भी प्रकार का शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं किया जाएगा और न ही अपमानजनक शब्द उसको कहे जाएंगे। इस धारा का उल्लंघन करने पर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी और तीन माह की क्या हो जाएगी, जेल हो जाएगी। यानी कि शिक्षक जो है वो बच्चे को पीट नहीं सकता है, उस पर जोर जबरदस्ती नहीं कर सकता है, उसको मानसिक रूप से प्रताड़ित नहीं कर सकता, शारीरिक रूप से प्रताड़ित नहीं कर सकता। तो धारा सत्रह तो बच्चे से क्या कहेंगे, मस्त रहे तेरी पिटाई नहीं होगी। एक बार हम पिछली धारा को रिवाइज करें, बारह में पच्चीस प्रतिशत आरक्षण, तेरह में फीस नहीं लेंगे, चौदह में दस्तावेज की मांग नहीं करेंगे, पंद्रह में प्रवेश की तिथि की घोषणा की गई है, सोलह में फेल नहीं करेंगे, सत्रह में पिटाई नहीं करेंगे। धारा अठारह में विद्यालय की मान्यता अनिवार्य है, जिस विद्यालय में बच्चे पढ़ रहे हैं वह विद्यालय राज्य सरकार या केंद्र सरकार से मान्य होना बहुत जरूरी है। धारा अठारह के अनुसार यह प्रावधान किया गया है कि बिना मान्यता के विद्यालय नहीं चल सकते। उल्लंघन करने पर एक लाख रुपए का जुर्माना और निरंतर उल्लंघन किए जाने पर प्रतिदिन दस हजार रुपए का क्या होगा, जुर्माना लिया जाएगा उस विद्यालय से। धारा उन्नीस, उन्नीस इंपॉर्टेंट धारा है, विद्यालय मानकों की पूर्ति। इस धारा के प्रावधान के अनुसार तीन वर्ष के अंदर विद्यालय पूर्व स्थापित मानकों को पूरा करेगा, जैसे पृथक शौचालय, खेल मैदान, भवन, पानी व्यवस्था। तो देखिए धारा अठारह के अंतर्गत तो क्या है, विद्यालयों को मान्यता दे रहे हैं और उन्नीस में ये समय दे रहे हैं कि वह अपने जितने भी मानक है उनको क्या कर ले, पूरा कर ले।
चार दीवारी, पुस्तकालय, रसोई घर, कार्यालय कक्ष, मानक पूरा नहीं होने पर विद्यालय संचालन की मान्यता क्या की जा सकती है, रद्द की जा सकती है। ये प्रावधान किसमें किया गया है? धारा 19 के अंतर्गत इस प्रावधान को किया गया है। 18 में मान्यता देंगे और 19 में क्या है, उसको पूरा करने के लिए समय देंगे, अगर ऐसा नहीं करता है तो उसकी मान्यता रद्द की जा सकती है। धारा 20 क्या कहती है? धारा 20 कहती है कि विद्यालय की स्थापना के मानकों में परिवर्तन किया जा सकता है। दो को जीरो कर दो, दो को जीरो कर दो मतलब बदल दो, तो यानी विद्यालय की स्थापना के जो नियम है उनमें बदला जा सकता है, बदलाव किया जा सकता है। तो इस धारा के प्रावधान के अनुसार केंद्र सरकार अधिसूचना जारी कर किसी भी मानक में क्या कर सकती है, फेरबदल कर सकती है। और धारा 21 आरटी 2009 की सबसे इंपॉर्टेंट धारा है, यह विद्यालय प्रबंधन समिति के बारे में बात की करती है। तो देखिए पिछली धाराओं का थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। तो धारा बारह क्या कहती है? पच्चीस प्रतिशत आरक्षण, पच्चीस प्रतिशत सीटों पर आरक्षण, तेरह फीस नहीं लेंगे, चौदह दस्तावेज की मांग नहीं करेंगे। और धारा पंद्रह कहती है कि एडमिशन की तिथि तीस सितंबर होगी और लेकिन कभी भी प्रवेश ले सकता है। धारा सोलह फेल नहीं करेंगे, धारा सत्रह पिटाई नहीं करेंगे, धारा अठारह विद्यालय को मान्यता देंगे और धारा उन्नीस विद्यालय की मान्यता पूरा करने के लिए उसको समय देंगे तीन वर्ष का। और धारा बीस कहती है कि यदि केंद्र सरकार चाहे तो वह अधिसूचना जारी करके नियमों में बदलाव कर सकती है। और धारा इक्कीस एसएमसी विद्यालय प्रबंधन समिति के गठन के बारे में बात करती है। इस धारा के प्रावधान के अनुसार सभी विद्यालयों में विद्यालय प्रबंधन समिति का गठन अनिवार्य रूप से किया जाएगा। अब देखिए विद्यालय प्रबंधन समिति के बारे में बात करते हैं तो प्रत्येक वर्ष दो वर्ष में विद्यालय एसएमसी का गठन किया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके टोटल कितने सदस्य होते हैं? सोलह सदस्य होते हैं। पचास प्रतिशत महिला, यानी कम से कम कितनी सदस्य होना चाहिए महिला? आठ सदस्य। अभिभावक पचहत्तर प्रतिशत होने चाहिए, बारह सदस्य टोटल कितने होने चाहिए? अभिभावक होने चाहिए। अध्यक्ष उपाध्यक्ष, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों अभिभावकों से में से ही होते हैं। कौन होते हैं? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अभिभावकों से ही होते हैं। और सचिव कौन होता है? प्रधान अध्यापक। और प्रत्येक माह में एक बैठक होती है, अमावस्या के दिन इसकी बैठक होती है। कुल बैठक वर्ष में ग्यारह बैठक होती है और गणपूर्ति के लिए कितने एक तिहाई सदस्यों का उपस्थित होना बहुत जरूरी है एसएमसी की बैठक में। एक बार दोबारा रिवाइज कर ले। एसएमसी में सदस्य कितने हैं? सोलह। महिला सदस्य पचास प्रतिशत, कम से कम आठ सदस्य होनी चाहिए। अभिभावक पचहत्तर प्रतिशत, तीन तीन चौथाई जो है बारह सदस्य होने चाहिए। अभिभावक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अभिभावकों से एक होगा। पदेन सचिव प्रधान अध्यापक होता है। और प्रत्येक माह में एक बैठक अमावस्या के दिन होती है और कुल वर्ष में ग्यारह बैठक होती है और बैठक की गणपूर्ति एक तिहाई सदस्यों का होना बहुत जरूरी है। धारा 22 विद्यालय विकास योजना के बारे में बात करती है। इस धारा के प्रावधान के अनुसार विद्यालय प्रबंध समिति द्वारा विद्यालय विकास योजना बनाई जाएगी और यह योजना तीन वर्ष के लिए होगी। इसमें तीन वार्षिक उपयोजनाएं भी सम्मिलित होंगी। तो भाई एसएमसी यदि विचार विमर्श करके विद्यालय का विकास करना चाहती है तो वह विद्यालय विकास योजना बना सकती है एसएमसी। तो ये बात किसमें कही गई है? धारा बाईस के अंतर्गत कही गई है। आगे हम बात करें धारा तेईस के अंतर्गत। धारा तेईस के अंतर्गत शिक्षकों की योग्यता के बारे में बात की गई है। इस धारा के प्रावधान के अनुसार सिर्फ उन्हीं शिक्षकों को योग्य माना जाएगा जिनके पास न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है, जैसे बीएड है, बीएसटीसी है, डीएलएड होना चाहिए और उनके पास टेट टेट का जो प्रमाण पत्र है वो होना चाहिए। तो वर्तमान समय में ये मान्यता है। तो शिक्षकों की मान्यता के बारे में बात की गई है। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिनियम 2017 संशोधन द्वारा 21 जुलाई को लोकसभा से पारित किया गया, 1 अगस्त को राज्यसभा से पारित हुआ और यह प्रावधान किया गया कि जो नियुक्त शिक्षक 31 मार्च 2015 तक न्यूनतम अर्हता पूरी नहीं करते हैं उन्हें चार वर्ष के अंदर न्यूनतम अर्हता पूरी करनी होगी। ऐसा नियम बनाया गया था लोकसभा और राज्यसभा के बाद यह नियम किया गया था कि चार वर्ष में अपनी वो योग्यता पूरी कर सकते हैं, एक समय दिया गया था। इसके अंतर्गत तेईस के अंतर्गत तो धारा तेईस क्या है, शिक्षकों की योग्यता के बारे में बात करती है। अब जब योग्यताओं के बारे में बात करती है तो कर्तव्यों के बारे में उसके अगला चरण जो होगा वो शिक्षकों के क्या क्या कर्तव्य हैं। तो इस धारा के प्रावधान के अनुसार किसी भी शिक्षक के निम्नलिखित कर्तव्य होंगे, वह स्कूल में नियमित आना उसका कर्तव्य होगा, प्रत्येक छात्र को सर्वोत्कृष्ट उन्नति के लिए उचित मार्ग निश्चित करना, पाठ्यक्रम को संचालित करना, समय पर पूरा करना, बालक को ध्यान में रखकर पढ़ाना, माता पिता व अभिभावकों से संवाद करना, सरकार द्वारा आयोजित होने वाले प्रशिक्षणों में भाग लेना, यह सारी बात किसमें कही गई है, धारा 24 में कही गई है। तो धारा 21 एसएमसी, धारा 22 विद्यालय विकास योजना, धारा 23 शिक्षकों की योग्यता और धारा 24 जो है वो शिक्षकों के कर्तव्य के बारे में बात करती है। अगला जो शिक्षक कर्तव्य है कि बालकों के अनुसार शिक्षण का स्तर रखना और शिक्षण योजना का चयन करना, आवश्यक हो तो अतिरिक्त कक्षाएं लेना, एक्स्ट्रा क्लास की व्यवस्था करना और प्रति सप्ताह 45 घंटे कक्षाएं पढ़ाना, ये शिक्षकों का क्या है, कर्तव्य है। धारा 25 मोस्ट इंपोर्टेंट है, एक डायरेक्ट पूछी जाती है। धारा 25 में क्या है, तो धारा 25 में है छात्र शिक्षक अनुपात। क्या है, छात्र शिक्षक अनुपात। तो प्राथमिक कक्षा, प्रारंभिक कक्षा एक से पाँच के लिए यानी साठ तक दो शिक्षक होना जरूरी है और इकसठ से लेकर नब्बे तक तीन शिक्षकों का होना जरूरी है और इक्यानवे से लेकर एक सौ बीस तक चार शिक्षकों का, एक सौ इक्कीस से डेढ़ सौ तक पांच शिक्षकों का, डेढ़ सौ से अधिक पांच शिक्षक प्लस एक प्रधानाध्यापक पद होगा। तो डेढ़ सौ से अधिक जो होता है वो पांच शिक्षक प्लस एक प्रधानाध्यापक पद होगा। सामान्य रूप से एक से पांच तक के विद्यालयों में छात्र शिक्षक अनुपात जो होगा वो तीस अनुपात एक होगा, तीस छात्र पर एक शिक्षक होना जरूरी है। लेकिन कंडीशन है यदि छात्रों की संख्या दो सौ से अधिक हो तब छात्र शिक्षक अनुपात कितना हो जाएगा, चालीस अनुपात एक होगा। और जो प्राथमिक शिक्षा में कार्य दिवस कितने हैं, दो सौ दिन, और जो कार्य घंटे हैं वह आठ सौ दिन है। विद्यालय की दूरी एक किलोमीटर होगी और एक शिक्षक का कार्य जो होगा वो पैंतालीस घंटे प्रति सप्ताह होगा प्राथमिक स्तर पर। तो एक बार हम रिवाइज करें कि प्राथमिक शिक्षा में जो छात्र शिक्षक अनुपात है, साठ छात्र दो शिक्षक और छात्रों की संख्या है इकसठ से नब्बे तीन शिक्षक, नब्बे इक्यानवे से एक सौ बीस चार शिक्षक, एक सौ इक्कीस से डेढ़ सौ पाँच शिक्षक और डेढ़ सौ से अधिक एक प्रधानाध्यापक पद होगा, यानी फाइव प्लस वन टोटल छह शिक्षक हो जाएंगे। और सामान्य जो छात्र शिक्षक अनुपात है वो तीस अनुपात एक होगा यदि, लेकिन स्कूल में दो सौ से अधिक छात्र संख्या है तो चालीस अनुपात एक होगा। कार्य दिवस दो सौ दिन होंगे और कार्य घंटे आठ सौ घंटे और प्रतिदिन जो शिक्षण कार्य है वो चार घंटे का होगा और विद्यालय की दूरी एक किलोमीटर और एक शिक्षक का जो कार्य है वो पैंतालीस घंटे प्रति सप्ताह रखा गया है।
अब यदि हम उच्च प्राथमिक स्तर की बात करें तो छह से लेकर आठवीं तक कक्षाओं के लिए पैंतीस छात्रों तक एक शिक्षक और छत्तीस से सत्तर तक दो शिक्षक और इकहत्तर से सौ तक तीन शिक्षक और सौ से अधिक यानी तीन शिक्षक प्लस एक प्रधानाध्यापक पद होगा। छात्र शिक्षक अनुपात होगा पैंतीस अनुपात एक और शिक्षण कार्य होंगे दो सौ बीस दिन और घंटे होंगे एक हज़ार घंटे। उच्च प्राथमिक स्तर पर प्रतिदिन जो शिक्षण व्यवस्था है वो साढ़े चार घंटे की होगी और छः से आठवीं तक न्यूनतम तीन शिक्षक लगाए जाएँगे और तीन शिक्षक कौन कौन से होंगे? एक भाषा शिक्षक होगा, एक गणित विज्ञान का शिक्षक होगा, एक सामाजिक शिक्षक होगा और अंशकालिक शिक्षकों की व्यवस्था जैसे कला शिक्षक, नैतिक एवं शारीरिक शिक्षक की व्यवस्था भी की जाएगी छह से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए। तो दोबारा से हम एक बार रिवाइज करें। उच्च प्राथमिक स्तर पर छह से लेकर आठवीं तक बच्चों के लिए छात्र संख्या पैंतीस तक एक शिक्षक और छत्तीस से सत्तर तक दो शिक्षक और इकहत्तर से सौ तक तीन शिक्षक और सौ से अधिक तीन शिक्षक प्लस एक प्रधानाध्यापक और छात्र शिक्षक अनुपात जो है पैंतीस अनुपात एक और कार्य दिवस जो है दो सौ बीस घंटे और शिक्षण घंटे कितने हैं? दो सौ बीस दिन शिक्षण घंटे हैं एक हज़ार घंटे और कितने शिक्षक होंगे? न्यूनतम तीन शिक्षक, भाषा शिक्षक, गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, अंशकालिक शिक्षक, कला शिक्षक, नैतिक व शारीरिक शिक्षक इसमें शामिल हैं। अब हम बात करते हैं धारा 26 क्या है, रिक्त पदों की पूर्ति, यानी इस धारा की। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, आजकल परीक्षा में बहुत पूछी जा रही है। धारा 26 में के अनुसार प्रत्येक विद्यालयों में कुल शिक्षकों को 10 प्रतिशत से अधिक पद रिक्त नहीं होंगे। तो हो सकता है कि भले ही ये नियम पालन नहीं किया जाता हो, लेकिन यह प्रावधान धारा 26 के अंतर्गत किया गया है। धारा 27 में शिक्षक को, को शिक्षण कार्य के अलावा सिर्फ़ तीन कार्यों में लगाया जा सकता है। जनसंख्या जनगणना, निर्वाचन और आपदा राहत कार्यों में तीन कार्यों में लगाया जा सकता है। जनसंख्या जनगणना, निर्वाचन और आपदा राहत कार्यों के में लगाया जा सकता है। और आगे हम बात करें धारा 28 में शिक्षकों के निजी ट्यूशन पर या शिक्षण पर क्या प्रतिबंध लगाया गया है, तो धारा 28 के अंतर्गत शिक्षक जो ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते। तो अगर हम बात करें 21 से रिवाइज करें तो एसएमसी का गठन है, 22 में विद्यालय विकास योजना है, और तेईस में शिक्षकों के योग्यता है, चौबीस में शिक्षकों के कर्तव्य है, पच्चीस में छात्र शिक्षक अनुपात है और छब्बीस के अंतर्गत दस परसेंट जो शिक्षक के पद हैं वो उससे अधिक रिक्त नहीं होंगे। सत्ताईस में केवल तीन कार्य में लगाया जा सकता है शिक्षकों को, वो तीन कार्य हैं जनसंख्या जनगणना, निर्वाचन और आपदा राहत कार्य। और अट्ठाईस में शिक्षकों शिक्षक के निजी ट्यूशन पर क्या लगाया गया है, प्रतिबंध लगाया गया है। अब हम बात करें अध्याय पाँच के बारे में बात करें तो प्रारंभिक शिक्षा का पाठ्यक्रम, इसमें दो धाराएँ हैं, उनतीस व तीस। तो उनतीस में पाठ्यक्रम निर्माण प्रक्रिया, इस धारा के प्रावधान के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में यदि कोई परिवर्तन किया गया है तो उसकी लिखित अधिसूचना समाचार पत्रों में प्रकाशित करवाई जाएगी और इन्हें प्रत्येक विद्यालय में क्या किया जाएगा, इस सूचना को पहुंचाया जाएगा।
और धारा तीस में बोर्ड परीक्षा का आयोजन नहीं करने की बात की गई है। इस धारा के प्रावधान के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने तक किसी भी प्रकार के बोर्ड परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा, केवल उसे निहित प्रारूप में प्रमाण पत्र दिया जाएगा। तो ये सब क्या है, धारा तीस के अंतर्गत कहा गया है। तो पाठ्यक्रम के बदलाव के बारे में बात की गई है धारा उनतीस में, और धारा तीस में कहा गया है बोर्ड परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। अब हम बात करते हैं अध्याय छह के बारे में, बालकों के अधिकारों का संरक्षण के बारे में बात कहता है अध्याय छह, और इसमें नियम है इकतीस से चौंतीस तक एक एक नियम के बारे में हम बात करते हैं। धारा इक्कीस, इकतीस में है बाल अधिकार संरक्षण आयोग के बारे में बात की गई है। इस धारा के प्रावधान के अनुसार बालकों के अधिकारों के संरक्षण के लिए बाल अधिकार संरक्षण आयोग का क्या किया जाएगा, गठन किया जाएगा इकतीस के अंतर्गत। और धारा बत्तीस में शिकायत प्रक्रिया के बारे में बात की गई है। धारा बत्तीस में इस धारा के प्रावधान के अनुसार माता पिता, अभिभावक, विद्यालय प्रबंधन के व्यक्ति तथा समाज का कोई व्यक्ति लिखित शिकायत दर्ज करवा सकता है। सर्वप्रथम लिखित शिकायत स्थानीय अधिकारी को की जाएगी, उसके पश्चात बाल संरक्षण आयोग में की जाएगी और बालकों की शिकायतों को तीन माह के अंतर अंदर अंदर उनको क्या करना होगा, दूर करना होगा। तो धारा इकतीस में कहा गया है बाल संरक्षण आयोग का गठन के बारे में और धारा बत्तीस में शिकायत की प्रक्रियाओं के बारे में बात की गई है। धारा तैतीस के अंतर्गत राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन किया जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा सरकार को परामर्श देने हेतु राष्ट्रीय सलाहकार परिषद का गठन करना होगा, जिसमें पंद्रह सदस्य होंगे। इसका जो अध्यक्ष होगा वह मानव संसाधन विकास मंत्री होगा, जिसे हम वर्तमान में क्या कह रहे हैं, शिक्षा मंत्री कह रहे हैं। और चौंतीस के अंतर्गत राज्य सलाहकार परिषद का गठन किया जाएगा। इस धारा के प्रावधान के अनुसार राज्य सरकार द्वारा राज्य सलाहकार परिषद का गठन करना होगा, जिसमें कितने सदस्य होंगे, पंद्रह सदस्य होंगे और इसका अध्यक्ष होगा शिक्षा मंत्री और कार्यकाल दो वर्ष का होगा इस परिषद का, और महिला सदस्य एक तिहाई महिला सदस्य होंगे इसमें, और नौ सदस्य एस सी, एस टी और अल्पसंख्यक होंगे, और अन्य सदस्य जो एजुकेशन से जुड़े हुए अच्छे जानकार व्यक्ति हैं वो होंगे, शिक्षाविद जिन्हें हम कहते हैं। और इसकी बैठक का अंतराल तीन माह का होगा, तीन माह से अधिक जो बैठक का अंतराल नहीं होगा, यानी वर्ष में कम से कम चार बैठक का आयोजन किया जाएगा। तो धारा इकतीस में कहा गया है बाल संरक्षण आयोग के बारे में, धारा बत्तीस में शिकायत प्रक्रिया के बारे में, धारा तैतीस में आ, केंद्र सलाहकार परिषद के बारे में बात की गई है और धारा चौंतीस में राज्य सलाहकार परिषद के बारे में बात की गई है। अब अंतिम अध्याय है अध्याय नंबर सात, प्रकीर्ण या सारांश। इसमें धारा पैंतीस से अड़तीस हैं और पैंतीस, धारा नंबर पैंतीस में समुचित सरकार मार्गदर्शन मार्गदर्शन सिद्धांत जारी कर सकेगी। पैंतीस में क्या है, अगर समुचित सरकार चाहेगी तो शिक्षा में सुधार के लिए, अच्छे विकास के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत जारी कर सकेगी। धारा छत्तीस कहती है कि नियम तेरह, अठारह, उन्नीस के दंडनीय अपराध के लिए अभियोजन हेतु मंजूरी स्वीकृति का क्या है प्रावधान है, ये किसमें कहा गया है, धारा छत्तीस में कहा गया है। धारा सैंतीस में एसएमसी के विरुद्ध कोई वाद या विधिक कार्रवाई संबंधी क्रिया के बारे में बात की गई है धारा सैंतीस में। और धारा अड़तीस में यदि राज्य सरकार चाहे तो अपनी व्यवस्था के अनुसार आवश्यक संशोधन कर सकती है। ये राज्य सरकारों को छूट दी है धारा अड़तीस के अंतर्गत। तो धारा पैंतीस में समुचित सरकार मार्गदर्शन सिद्धांत जारी कर सकेगी। धारा छत्तीस में नियम तेरह, अठारह, उन्नीस के दंडनीय अपराध के लिए अभियोजन हेतु मंजूरी स्वीकृत का प्रावधान है। धारा सैंतीस में एस एम एसएमसी के विरुद्ध कोई वाद या विधिक कार्रवाई संबंधी प्रक्रिया के बारे में बात की गई है और धारा अड़तीस में यदि राज्य सरकार चाहे तो अपनी व्यवस्था के अनुसार संशोधन कर सकती है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। धारा सोलह और सत्रह को बालकों हेतु स्वर्ग अर्थात स्वर्ण की धाराएँ भी कहते हैं। और दूसरा पॉइंट है, राजस्थान निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 29 मार्च 2011 में मंजूरी दी गई और 1 अप्रैल 2011 से लागू किया गया। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। 29 मार्च 2011 को इसे मंजूरी दी गई और 1 अप्रैल 2011 को इसे लागू किया गया। इसमें कुल 10 अध्याय हैं और 29 धाराएँ हैं। तीसरा इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वह है RTE Act 2009 के अंतर्गत विकलांग बालकों हेतु आयु वर्ग 6 से 18 वर्ष रखा गया है। ये भी इंपॉर्टेंट है। विकलांग बालकों हेतु जो आयु है वो 6 से 14 नहीं है, वो कितना है, 6 से 18 है। तो इस तरह से दोस्तों हमने RTE 2009 को शॉर्टली और बहुत अच्छे से इसको समझा। आशा करता हूँ ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। तो जितने भी स्टूडेंट शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं, RTE 2009 से क्वेश्चन आते ही हैं, चाहे वो आप सीटेट परीक्षा हो, चाहे वो आ, आपका रीट परीक्षा हो, चाहे वो यूपी टेट परीक्षा हो, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड है, सेकंड ग्रेड है, चाहे वो थर्ड ग्रेड परीक्षा है, चाहे वो डीएसएसबी की है, चाहे वो एनवीएस, केवीएस, कोई भी परीक्षा है, शिक्षक बनने के लिए RTE 2009 को आपको पढ़ना बहुत जरूरी होता है। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आ, हमने इसको बहुत ही शॉर्टली इसको रिवाइज किया और जो भी स्टूडेंट इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपको ये क्लास कैसी लगे हमें ज़रूर बताएँ। यदि एक बार में ये समझ में नहीं आया है तो इस क्लास को दोबारा से देख लेंगे तो आपको ये सारी धाराएँ धीरे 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 आपको याद हो जाएँगी और फास्टली उसका क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। और इसी के साथ आशा करता हूँ कि आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। नमस्कार, धन्यवाद।